हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STUDY MITRA में। तो फ्रेंड्स, हम लोग तैयारी कर रहे हैं BIHAR STET की, यानी हिंदी पेपर की तैयारी कर रहे हैं, जो कि हिंदी साहित्य के इतिहास से इस चैनल पे तैयारी करवाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आदिकाल के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे उसमें हम लोग साठ क्वेश्चनों को कर चुके हैं, उससे आगे आज हम लोग करेंगे। तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग पूरे के पूरे सौ जो है वो पूरा कर देंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ लास्ट तक इस वीडियो में। तो चलिए इकसठ नंबर का क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है कि अभिमान मेरु किसे कहा गया है। अभिमान मेरु किसे कहा गया है? पुष्पदंत को कहा गया या फिर हेमचंद्र को कहा गया या फिर मेरुतंग को या फिर स्वयंभू को। तो अभिमान मेरु जो कहा गया है वह कहा गया है मेरुतंग को, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है। आप सभी अगर नोट करना चाहते हैं तो इसे नोट भी कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम जैन कवि कौन है? तो प्रथम जैन कवि कौन है? देवसेन है या फिर हेमचंद्र है या फिर धनपाल है या फिर पुष्पदंत है। तो देखिए बहुत जगह जो है देवसेन दिया हुआ है ऑप्शन में, लेकिन माने जो जाते हैं प्रथम जैन कवि वह स्वयंभू ही माने जाते हैं। तो आप सभी जो है आंसर के हिसाब से टिक लगाएंगे। अगर आपके पास ऑप्शन स्वयंभू दिख गया तो आप बिल्कुल स्वयंभू में लगाएंगे, क्योंकि ये तो माने ही गए हैं कि प्रथम जैन कवि स्वयंभू हैं। लेकिन उसके अलावा अगर देवसेन को भी कहीं कहीं माना गया है, कुछ विद्वानों के द्वारा माना गया, तो ऑप्शन में अगर आपको देवसेन दिख गया तो आप देवसेन में लगाएंगे। अगर दोनों में से कोई ऐसे एक ही ऑप्शन रहे, या तो देवसेन रहे या तो फिर स्वयंभू रहेगा। अगर स्वयंभू दिखा तो स्वयंभू में ही लगाना है आपको टिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रबंध चिंतामणि के रचयिता कौन है? तो प्रबंध चिंतामणि के रचयिता कौन है? धनपाल हैं, मेरुतंग हैं या फिर रोड़ा कवि हैं या फिर राम सिंह हैं। तो प्रबंध चिंतामणि के जो रचयिता हैं वह है मेरुतुंग। ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाता है। और इसकी रचना जो हुई है ना, कब हुई है? तो संवत जो है तेरह सौ इकसठ ईस्वी में इसकी रचना हुई है और संस्कृत भाषा में इसकी रचना हुई है। देखिए एक क्वेश्चन के साथ साथ जो भी जानकारियाँ हमें मिलेगी किसके साथ जो भी हमें पता होगा मैं आपको वो बता दूंगी, ताकि एक आंसर के साथ जो है बहुत सारे क्वेश्चनों को सॉल्व किया जा सके। तो प्रबंध चिंतामणि के रचयिता कौन है? तो मेरुतंग है। और ये मेरुतंग ने प्रबंध चिंतामणि की रचना कब की है? तो सावंत तेरह सौ इकसठ ईस्वी में, और किस भाषा में? तो संस्कृत भाषा में। तो तीन आंसर इसमें निकल के आ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुराण सार के लेखक कौन है? तो पुराण सार के लेखक कौन है? योगसार हैं या फिर नेमीनाथ है या फिर चंद्रमुनि है या फिर हरिभस सूरी है। तो पुराण सार के जो लेखक हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है, चंद्रमुनि, ये चंद्रमुनि की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुमारपाल प्रतिबोध के रचनाकार कौन है? तो कुमारपाल प्रतिबोध के जो रचनाकार है वो कौन है? देवसेन है या फिर धनपाल है या फिर सोमप्रभा सूरी है या फिर अधोतन सूरी है। तो कुमारपाल प्रतिबोध के जो रचनाकार माने जाते हैं वह माने जाते हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है, सोमप्रभा सूरी। सोमप्रभा सूरी माने जाते हैं इसके रचनाकार। और इसकी रचना जो हुई है कब हुई है? तो बारह सौ इकतालीस ईस्वी में माना जाता है, यानी विक्रम संवत की दृष्टि से देखें तो बारह सौ इकतालीस ईस्वी ईस्वी नहीं बोलेंगे, माफ़ कीजिएगा, विक्रम संवत ही बोलेंगे। तो विक्रम सावंत की दृष्टि से 1241 और गद्य पद में ये रचना है। अगर पूछा जाए कि कुमारपाल प्रतिबोध जो है यह कैसी रचना है, तो यह गद्य पद में एक रचना है और संस्कृत प्राकृत भाषा में लिखा गया है, ठीक है। और इसके रचनाकार कौन है? तो सोमप्रभा सूरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश में दोहा काव्य का आरंभ माना जाता है। तो अपभ्रंश में दोहा काव्य का जो आरंभ माना जाता है किससे माना जाता है? पहला ऑप्शन है जो इंदुकृत परमात्मा प्रकाश तथा योग सार से, दूसरा ऑप्शन है रामकृत कृत पाहुड़ दोहा से, तीसरा ऑप्शन है सरप्पा की दोहा कोश से, चौथा ऑप्शन है ढोला मारूरा दोहा से। तो आप तो देखिए, पहले एक बात मैं इसमें बता दूं कि देखिए ये जितनी भी है ऑप्शन इस पे दिया हुआ, तो इसमें भी आप देखिए बहुत सारे क्वेश्चनों को जो आपको आंसर मिल रहा है। एक तो यह कि राम सिंह राम सिंह की रचना कौन है? पाहुड़ दोहा है। जो इंदु की रचना कौन है? परमात्मा प्रकाश है, योग सार है। सरप्पा की रचना कौन सी है? तो दोहा कोश है। ढोला मारूरा दोहा, तो ये ढोला मारू दोहा तो ये तो ऐसे ही दिया हुआ है। तो इनके रचनाकार जो है वह कौशल कवि या कहें कि कुशल लाभ कवि जो है उन्हें माना जाता है। तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि जो इंदुकृत परमात्मा प्रकाश तथा योग सार, इसका ऑप्शन नंबर जो ए सही हो जाएगा कि अपभ्रंश में दोहा काव्य का जो आरंभ माना जाता है तो जो इंदु की जो रचना है परमात्मा प्रकाश तथा योग सार इसी से माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेवेंद्र गिरिराज के रचयिता कौन है? तो रेवेंद्र गिरिराज के रचयिता कौन है? अद्वतन सूरी हैं या फिर जीन प्रभा सूरी हैं या फिर सोम प्रभा सूरी हैं या फिर विजयसेन सूरी हैं। तो रेवेंद्र गिरिराज के जो रचयिता माने जाते हैं वह कौन माने जाते हैं? तो इसके रचयिता जो माने जाते हैं वह माने जाते हैं ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा विजयसेन सूरी। आप सभी एक नोटबुक तैयार कर लिया, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जो भी ऐसे भी थ्योरी में जो मैं पढ़ा रही हूँ, जो भी आपको लगे इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल एकदम रोक लो वीडियो को और नोट कर लो। एक नोटबुक रखिए साथ में, जब आप वीडियो देख रहे हो तभी आप नोट भी करते जाइए, नहीं तो फिर आप बाद में नोट कीजिए, लेकिन नोट कीजिए, नहीं तो फिर आप स्क्रीनशॉट भी करके रख सकते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट आपको लगे बिल्कुल आप नोट करें, खास करके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है तो नोटबुक इसका तैयार ही कर ले तो ज़्यादा सही है आपके लिए। तो रेवेंद्र गिरिराज के रचयिता कौन है? विजयसेन सूरी हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, विजयसेन सूरी। और इसकी रचना जो हुई है कब हुई है? इसकी रचना जो है 1231 के आसपास मानी जाती है। इसकी रचना जो है कब हुई है? तो 1231 के आसपास मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश के भाषिक और व्याकरणिक रूप का स्पष्ट और सुव्यवस्थित विवेचन किसने किया? तो अपभ्रंश के भाषिक और व्याकरणिक रूप का स्पष्ट और सुव्यवस्थित विवेचन किसने किया? हेमचंद्र ने किया या फिर दामोदर पंडित ने किया या फिर स्वयंभू ने या फिर पुष्पदंत ने? तो इसका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाता है, हेमचंद्र ने किया। अपभ्रंश के भाषिक और व्याकरणिक रूप से जो स्पष्ट और सुव्यवस्थित करने का जो विचार आया था या कहें कि जिसने ये काम किया है तो वह हेमचंद्र ने किया है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है? तो सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है? ऑप्शन नंबर है पहला देवसेन, दूसरा है हेमचंद्र, तीसरा है दामोदर शर्मा, चौथा है मधुकर कवि। तो सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन के जो रचनाकार हैं वह हैं हेमचंद्र। एक तो देखिए इसमें भी एक ट्रिक है कि हेमचंद्र यहाँ भी आपको दिख गया, हेमचंद्र यहाँ नाम में भी दिख रहा है, तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसको याद करने के लिए कि हेमचंद्र सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है, तो हेमचंद्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आसुग कवि की रचना है। तो आसुग कवि की जो रचना है वह कौन सी रचना है? नेमिनाथ रास है या फिर अस्तुलभद्र रास है या फिर चंदन वाला रास है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चंद्र वाला जो रास है इसका एक नाम चंदन वाला भी रास है, तो इसलिए मेरे मुंह में वो बैठा हुआ है तो मैं चंदन वाला रास बोल दी। तो आसगु कवि की रचना कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है चंद्रवाला रास, जिसे कि चंदन वाला रास के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपके पास ये आ जाए जैसे चंद्रवाला रास यहाँ आप देख रहे हो, ठीक है, अगर आपके सामने ये आ जाए चंदन वाला रास के रचनाकार कौन है, तो आसुग, ठीक है, या फिर आसुग की रचना कौन सी है, तो चंदन वाला रास है। और यह जो है एक लघु खंड काव्य है। अगर आपसे पूछा जाए कि चंदन वाला रास जो है आसगु की जो रचना है चंदन वाला रास, वह कैसा काव्य है, तो यह एक खंड काव्य है और इसकी रचना कब हुई है, तो 1200 ईस्वी के आसपास मानी जाती है इसकी रचना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायिकाओं का नक्शिक का वर्णन मिलता है, तो नायिकाओं के नक्शिक का जो वर्णन मिलता है तो किस में मिलता है, तो इसमें भी देखिए आपको बहुत सारे आंसर मिल जाएंगे, बिल्कुल कवि के साथ उनकी रचनाओं को दिया गया है। तो अब्दुल, पहला ऑप्शन है कि अब्दुल रहमान कृत संदेश रासक में, दूसरा है ओसायत कृत हंसावली में, तीसरा है कुशल लाभ की ढोला मारूरा दोहा में और चौथा है रोडा कृत राउलवेल में। तो नायिकाओं की जो नक्श का वर्णन हमें देखने को मिलता है वह मिलता है ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है डी, रोडा कृत राउलवेल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिंगल का सबसे पहले प्रयोग कहाँ मिलता है? तो डिंगल का सबसे पहले प्रयोग जो है वो हमें कहाँ देखने को मिलता है? तो पहला ऑप्शन है राजा बांकीदास कृत कुकवि बतीसी में, दूसरा ऑप्शन है ज्योतिश्वर कृत वर्ण रत्नाकर में, तीसरा ऑप्शन है अब्दुल रहमान की संदेश रासक में, चौथा ऑप्शन है कुशल लाभ कृत ढोला मारूरा दोहा में। तो डिंगल का सबसे पहले प्रयोग जो हमें देखने को मिलता है ना वह मिलता है ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, राजा बंकीदास कृत कुकवि बत्तीसी में। ठीक है, बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे, सारे के सारे क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट और किसी न किसी एग्जाम में ये पूछे ही गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्धसेन कृत विलास वही कहा किस कोटि की काव्य है? सिद्धसेन कृत विलास वही कहा जो है किस कोटि की काव्य है? कृष्ण काव्य है या फिर वीर काव्य है या फिर प्रेम काव्य है या फिर भक्ति काव्य है? तो यह जो काव्य है ना, यह काव्य है कौन सा काव्य है, जिसका ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर जो है इसका सही हो जाएगा सी, प्रेम काव्य है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है, प्रेम काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोमांटिक महाकाव्य है, तो इनमें से कौन ऐसा काव्य है किन जिस कवि की जो रचना है, यानी किस कवि की ऐसी रचना है जो कि रोमांटिक महाकाव्य माना जाता है। तो पहला ऑप्शन है धनपाल कृत भविष्यत कहा, दूसरा ऑप्शन है रोडाकृत राहुल वेल में, तीसरा ऑप्शन है अब्दुल रहमान की संदेश रासक में, चौथा ऑप्शन है दामोदर कृत उक्ति व्यक्ति प्रकरण में। तो रोमांटिक महाकाव्य जो कहा गया है, तो रोमांटिक महाकाव्य या फिर जो माना गया या फिर जो है तो वह किस कवि की रचना में है, तो वह जो है ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है धनपाल कृत भविष्यत कहा में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए धनपाल की रचना है भविष्यत कहा, इसी में है या फिर इसी को माना गया है रोमांटिक महाकाव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐतिहासिक चरित्र काव्य है, तो ऐतिहासिक चरित्र काव्य कौन सा है इनमें से? तो पहला ऑप्शन है कीर्ति पातका, दूसरा ऑप्शन है कीर्तिलता, तीसरा है पदावली, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो ऐतिहासिक चरित्र काव्य जो माना गया है वह माना गया है, ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है बी, कीर्तिलता को, कीर्तिलता को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिकाल की चंपू काव्य कृति है, तो आदिकाल की जो चंपू काव्य कृति है वह कौन सी है? उक्ति व्यक्ति प्रकरण है या फिर राहुल वेल है या फिर वर्ण रत्नाकर या फिर श्रावकाचार्य है। तो आदिकाल की चंपू काव्य कृति जो है वह कौन सी है? तो इसका ऑप्शन नंबर जो है बी सही हो जाता है, राहुल वेल। राहुल वेल जो है यह क्या है? एक चंपू काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिलाओं पे लिखा हुआ काव्य है, तो शिलाओं पे लिखा हुआ जो काव्य है वह कौन सा काव्य है? प्रबंध चिंतामणि है या फिर चर्यापद है या फिर उक्ति व्यक्ति प्रकरण है या फिर राहुल वेल है। तो शिलाओं पे जो लिखा हुआ काव्य हमें देखने को मिलता है वह है ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाता है राहुल वेल। राहुल वेल जो है इसके बारे में पता चलता है कि ये शिलाओं पे लिखा हुआ एक काव्य है। तो काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी, क्योंकि ये पांच बार पूछा गया है TET के एग्जाम में ही। ठीक है, तो ये बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिरसठ सलाका पुरुषों का जीवन का वर्णन हुआ है, तो तिरसठ सलाका पुरुषों के जीवन का जो वर्णन हुआ है किसमें हुआ है? पहला ऑप्शन है चरित काव्यों में, दूसरा है रास काव्य में, तीसरा है महापुराण में, चौथा है कथा काव्य में। तो तिरसठ सलाका पुरुषों का जो जीवन का वर्णन हुआ है वह हुआ है महापुराण में। ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाता है, महापुराण। और महापुराण किसकी रचना है? तो महापुराण जो है यह पुष्पदंत की रचना है। और महापुराण की क्या एक खास विशेष बातें हैं वो मैं बता दूं कि इसमें जो है तिरसठ महापुरुषों के जीवन चरित्र का वर्णन किया गया, इसलिए इसका नाम जो है महापुराण पड़ा। कितने महापुरुषों का? तिरसठ महापुरुषों का इसमें वर्णन किया गया है। मैं जो बोलती हूँ ना, जो मैं यहाँ पे नोट नहीं की हूँ, मैं एक्स्ट्रा जो आपको नॉलेज दे रही हूँ आप उसे नोट करते जाओ तो ज़्यादा सही है। तो तिरसठ सलाका पुरुषों के जीवन चरित्र का वर्णन हुआ है महापुराण में। महापुराण में कितने महापुरुषों का उल्लेख किया गया है या उनके जीवन चरित्र के बारे में लिखा गया है? तो तिरसठ महापुरुषों के जीवन चरित्र के बारे में लिखा गया। इसके रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार जो हैं पुष्पदंत हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साहित्य का इतिहास दर्शन के लेखक कौन है? तो साहित्य के इतिहास दर्शन के लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल हैं या हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं या फिर रामविलास शर्मा या फिर नलिन लोचन शर्मा है। तो साहित्य का इतिहास दर्शन के जो लेखक माने जाते हैं वह माने जाते हैं Nalin Lochan Sharma, option number D इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतिहास लेखन की सबसे अविकसित पत्ती है। तो इतिहास लेखन की सबसे अविकसित पत्ती जो मानी गई है किसे मानी गई है? पहला ऑप्शन है विधेय पत्ती, विधेयवादी पत्ती, दूसरा ऑप्शन है वर्णानुक्रम पत्ती, तीसरा ऑप्शन है कालानुक्रमी पत्ती, चौथा ऑप्शन है समाजशास्त्री पत्ती। तो इतिहास लेखन की सबसे अविकसित पत्ती जो मानी जाती है वह मानी जाती है, ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है बी, वर्णानुक्रम पत्ती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदि काल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? आदि काल में जो चरित काव्य रचे गए हैं तो सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए हैं? जैन साहित्य में, सिद्ध साहित्य में, नाथ साहित्य में या फिर रासो साहित्य में? तो यह जो रचा गया है सर्वाधिक जो है जैन साहित्य में रचा गया है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको लग रहा होगा कि मैम ने कुछ पढ़ाया नहीं है और डायरेक्ट आदिकाल से संबंधित क्वेश्चन को कर रही है। कुछ आप जो नए होंगे, जो नहीं पढ़े होंगे, शुरू से डीपली से नहीं पढ़े होंगे, तो बहुत सारी कन्फ्यूजन होगी दिमाग में, बहुत सारे क्वेश्चन को आप नहीं बना पा रहे होंगे। तो मैं आपसे यही कहूँगी कि मैंने हर एक तथ्य को, हर एक टॉपिक को, जैसे नाथ साहित्य हो गया, सिद्ध साहित्य हो गया, जैन साहित्य हो गया, अपभ्रंश साहित्य हो गया, सारे साहित्य का मैंने वीडियो डाल रखा है। आप PLAYLIST में जाओ, इस चैनल के PLAYLIST में आपको वहाँ पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपकी समझ को वो विकसित करेगा। और आप जो उस वीडियो को जब आप देख लेंगे ना तो आपको जो है ना कि आपके सामने जैसे आदिकाल से संबंधित अगर क्वेश्चन आ जाए, जैन काल से संबंधित क्वेश्चन आ जाए या फिर नाथ साहित्य से संबंधित क्वेश्चन आ जाए, कुछ भी आ जाए क्वेश्चन, तो आप बिल्कुल आप उसे सॉल्व कर लोगे, अच्छे से कर लोगे। अगर आप वैसे मैं फिर से सारा रिपीट करके पढ़ा ही रही हूँ सिर्फ एस एस टी टी के लिए, तो मैं कोशिश करती हूँ कि हर तथ्य को और अच्छे से समझा दूँ। लेकिन अगर आप पहले से और भी मतलब आप चाहते हो कि ना अभी ही मुझे चाहिए, तो ऐसे स्टार्ट तो मैंने कर दिया है हर तथ्य को समझाना, लेकिन आप और भी जानना चाहते हो, अच्छे से जानना, PLAYLIST में देखो, PLAYLIST में बहुत सारा वीडियो डाला हुआ है मैंने, वहाँ से आप जाके देख सकते हो, सभी के बारे में अच्छे अच्छे तथ्य हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि अगर आप उसे देखेंगे तो आप, आपके जो है बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएंगे आसानी के साथ। तो आप ज़रूर देखें उसे, आपके लिए काफ़ी वो मददगार साबित होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुष कहानी हो कहो जस पथावे पुण्य किस कवि की उक्ति है? यह जो है किस कवि की उक्ति है? पहला ऑप्शन है नरपति नाल, दूसरा है विद्यापति, तीसरा है चंद्रबरदाई और चौथा है जगनिक। तो यह जो पंक्ति है तो किस कवि ने कहा है या कहें कि किस कवि ने लिखा है, तो इसका ऑप्शन नंबर जो है बी सही हो जाता है। विद्यापति की यह पंक्ति है, उन्होंने ये कहा है या कहें उन्होंने ही यह लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की कृति कौन सी है? आचार्य विश्वनाथ प्रसाद की मिश्र की कृति इनमें से कौन सी है? पहला ऑप्शन है हिंदी साहित्य की भूमिका, दूसरा है हिंदी साहित्य का इतिहास, तीसरा है हिंदी साहित्य का अतीत, चौथा है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है सी, हिंदी साहित्य का अतीत जो है आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की रचना है। हिंदी साहित्य का अतीत, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गौरख की बानियों का सर्वप्रथम संग्रह किसने किया? और यह जो क्वेश्चन है ना, आप यकीन नहीं करोगे, जो ऐसे नेट की तैयारी कर रहे होंगे उनको तो पता होगा क्योंकि वो बनाए होंगे। नेट के ही एग्जाम में नहीं, बहुत सारे एग्जामों में यही क्वेश्चन जो इतने बार घुमा फिरा के पूछा गया है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो गौरख की बानियों का सर्वप्रथम संग्रह किसने किया है? राहुल संस्कृतानंद ने किया, या फिर चंद्र शर्मा चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, या फिर पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने, या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो यह जो किया गया है ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है, पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने गौरख की वाणियों का सर्वप्रथम संग्रह किया है। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, बिल्कुल सारे क्वेश्चनों को आप लोग ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वयंभूकृत पुअम चिरियो की विषय वस्तु किससे संबंधित है? राम कथा है, या फिर कृष्ण कथा है, या फिर लोक कथा है, या फिर जातक कथा है? तो स्वयंभू की जो रचना है यह पुअम चिरियो, तो यह जो संबंधित है या किस विषय वस्तु से संबंधित है, तो कहा जाए तो ये राम कथा से संबंधित है। इसमें राम के जीवन के बारे में बताया गया है। और इसके बारे में एक और ख़ास बात बता दूं कि यह जो है स्वयंभू के द्वारा जो यह रचना है, यानी स्वयंभू की जो रचना है, ये इसे इस रचना को अधूरा माना गया था, यानी कि इन्होंने अधूरा रच के फिर शायद इनकी मृत्यु हो गई होगी, मुझे अच्छे से पता नहीं, लेकिन जितना पता है ये मैं बता रही हूँ कि ये अधूरा उनका ग्रंथ था और बाद में इनके पुत्र के द्वारा इसे पूरा किया गया था, इनके पुत्र त्रिभुवन के द्वारा। तो कई बार पुत्रों से यानी कि इनके पुअम चिरियो जो अधूरा ग्रंथ है, तो इससे भी सवाल रहते हैं एग्जाम में कि स्वयंभू का कौन सी रचना जो है या फिर कौन सी ग्रंथ उनकी अधूरी थी। तो पुअम चिरियो और उनको पूरा किसने किया था, तो इनके पुत्र त्रिभुवन ने पूरा किया था। बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे। वैसे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डाल रखा है तो उसे भी आप नोट कर लें तो ज़्यादा सही है। तो अपभ्रंश का आदि कवि कौन है? तो अपभ्रंश का आदि कवि कौन है? विद्यापति है, या फिर चंद्रवरदाई है, या फिर जो इंदु है, या फिर स्वयंभू है। तो अपभ्रंश के आदि कवि जो माने जाते हैं वे माने जाते हैं स्वयंभू माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाता है कि अपभ्रंश के आदि कवि कौन है, तो स्वयंभू हैं। इन्हें ऐसे वाल्मीकि भी कहा गया है, व्यास भी कहा गया है, तो वाल्मीकि व्यास भी इन्हें कहा गया है। और स्वयंभू की जो रचना है ना, वो रचना इनकी तीन रचनाएं हैं। स्वयंभू के बारे में थोड़ा सा मैं बता देती हूँ आपकी। इनकी तीन रचनाएं हैं, प्रसिद्ध रचना है, कौन कौन सी है, तो पुअम चिरियु है, रिठुमणि चिरियु है या स्वयंभू छंद है। तो इन सभी की रचनाओं के बारे में जानकारी मिलती हैं। मुख्य रूप से इनकी तीन ही रचनाएं हैं जो काफ़ी प्रसिद्ध हैं। तो अपभ्रंश के आदि कवि कौन माने जाते हैं, तो स्वयंभू माने जाते हैं। ठीक है, बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे। इन्हें अपभ्रंश का वाल्मीकि भी कहा गया और व्यास भी कहा गया, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिकालीन साहित्य में गद्य का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? आदिकालीन साहित्य में गद्य का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? गुर्जर काव्य संग्रह है, या फिर कुबलय माला कहा है, या फिर राउल वेल है, या फिर भविष्य कहा है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाता है कि आदिकालीन साहित्य में गद्य का प्राचीनतम ग्रंथ जो है वह है कुबलय माला कहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संदेश रासक की रचयिता कौन है? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो पहला ऑप्शन है मेरुतंग, दूसरा है हेमचंद्र, तीसरा है अब्दुल रहमान, चौथा है धनपाल। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत बार ये पूछा गया है एग्जाम में। तो संदेश रासक की रचयिता कौन है? तो इसकी जो रचना रचयिता माने जाते हैं वो माने जाते हैं अब्दुल रहमान। और संदेश रासक के बारे में यह कहा जाता है कि यह पहला, यानी पहला यह क्या था, धर्मेतर रास ग्रंथ माना जाता है, ठीक है, पहला धर्मेतर रास ग्रंथ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संदेश रासक किस प्रकार का काव्य है? महाकाव्य है या फिर चंपू काव्य है या फिर गीति काव्य है या फिर खंड काव्य है? तो यह एक खंड काव्य है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि इसके रचनाकार कौन है, कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि इसके खंड काव्य है या फिर गीति काव्य है या फिर चंपू काव्य है। तो यह खंड काव्य है, ठीक है, बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे, यह खंड काव्य है। और इसमें जो वर्णन किया गया है ना संदेश रासक में, तो इसमें जो है विक्रमपुर की एक वियोगिनी की विरह कथा का वर्णन किया गया है संदेश रासक में। हो सकता है ये भी क्वेश्चन में कभी पूछ दिया जाए कि संदेश रासक में किसका वर्णन किया गया, तो विक्रमपुर की एक वियोगिनी है, उसी की विरह की कथा का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ अपभ्रंश से प्रभावित है? इनमें से कौन सा ग्रंथ है जो अपभ्रंश से प्रभावित माना जाता है? पहला ऑप्शन है ढोला मारूरा दोहा, दूसरा ऑप्शन है खुसरो की पहेलियाँ, तीसरा ऑप्शन है भारतेश्वर बाहुबली रास और चौथा ऑप्शन है विद्यापति पदावली। तो इनमें से ऐसा कोई ग्रंथ है जो कि अपभ्रंश से प्रभावित है, तो वह जो रचना है वह है ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाता है, भारतेश्वर बाहुबली रास। और भारतेश्वर बाहुबली रास के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो इसके जो रचनाकार हैं ना, इसके रचनाकार हैं शालिभद्र सूरी। और इसकी जो रचना हुई है कब हुई है? तो इसकी रचना हुई है ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में। इसकी रचना कब हुई है? ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में। और इसके रचनाकार कौन है? तो शालिभद्र सूरी। बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त ग्रंथ है। अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त ग्रंथ कौन सा है? हमीर रासो है। तो वह जो ग्रंथ है कौन सा है? हमीर रासो है या फिर श्रावकाचार है या फिर वर्ण रत्नाकर है या फिर खुमान रासो है। तो यह जो है ना अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त जो रचना है, ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाता है, खुमान रासो। और खुमान रासो के रचयिता कौन है? जल्दी से बता दीजिए, खुमान रासो के रचयिता कौन है? आप सभी तो शायद जानते भी होंगे। तो इसके रचयिता कौन है? तो दलपति विजय हैं। और हमीर रासो के रचनाकार कौन है? तो हमीर रासो के जो रचनाकार हैं वह हैं शांगधर। शांगधर की रचना है ये, ठीक है। तो अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त ग्रंथ जो माना गया है वह माना गया है खुमान रासो को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में हिंदू दरबार और भारतीय जीवन पद्धति का यथार्थ चित्रण हुआ है? इनमें से कौन सा ऐसा ग्रंथ है जिसमें कि हिंदू दरबार और भारतीय जीवन पद्धति का यथार्थ चित्रण हुआ है? तो वर्ण रत्नाकर है या फिर महापुराण है या फिर राउल वेल है या फिर उक्त व्यक्ति प्रकरण है। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है ए सही हो जाता है वर्ण रत्नाकर। और वर्ण रत्नाकर के जो रचनाकार माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? तो ज्योतिश्वर ठाकुर, ठीक है, ज्योतिश्वर ठाकुर की यह रचना है वर्ण रत्नाकर और इसे ही हिंदू दरबार और भारतीय जीवन पद्धति का यथार्थ चित्रण इसमें हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वयंभू का अपूर्ण ग्रंथ है, वही बात आ गई जो मैं बताई थी अभी ऊपर जो क्वेश्चन आया था कि स्वयंभू की रचना कौन सी है, तो स्वयंभू के अपूर्ण ग्रंथ है। तो जल्दी से आप लोग आंसर दिमाग में लगाइए, मन में लगाइए कि कौन सा आंसर इसका होगा। पहला ऑप्शन है रिठमणि चरियो, दूसरा है पुअम चरियो, तीसरा है स्वयंभू छंद और चौथा है पंचम चरियो। तो यह जो है ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाता है कि स्वयंभू का अपूर्ण ग्रंथ जो है यही है पुअम चरियो, जिसमें कि रामचरित का वर्णन किया गया है और यह जो अधूरा ग्रंथ है इनके पुत्र के द्वारा इसे पूरा किया गया था। पुत्र का नाम क्या था? तो त्रिभुवन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वयंभू को अपभ्रंश का कालिदास किसने कहा? तो स्वयंभू को अपभ्रंश का जो कालिदास कहा गया है तो किसने कहा? डॉक्टर नामवर सिंह ने कहा, या फिर डॉक्टर यकोबी ने कहा, या फिर डॉक्टर भयावनी ने, या फिर चंद्र शर्मा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। तो स्वयंभू को अपभ्रंश का जो कालिदास कहा गया है वो कहा गया है ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाता है सी, डॉक्टर भयानी के द्वारा कहा गया है कि स्वयंभू जो है अपभ्रंश के कालिदास माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश का भभूति कौन है? तो अपभ्रंश के भभूति जो माने गए हैं वह माने गए हैं कौन? पहला ऑप्शन है उद्योतन सूरी, दूसरा ऑप्शन है सोमप्रभा सूरी, तीसरा ऑप्शन है स्वयंभू और चौथा ऑप्शन है पुष्पदंत। तो अपभ्रंश के जो भभूति माने गए वह माने गए हैं पुष्पदंत, इन्हें भभूति माना गया है पुष्पदंत को, और डॉक्टर भयानी के द्वारा ही इन्हें भी माना गया है क्या कि अपभ्रंश भाषा के भभूति हैं कौन? पुष्पदंत। तो दोनों आपको ध्यान में रखना है कि कालिदास जो अपभ्रंश का मतलब स्वयंभू को जो माना गया है तो अपभ्रंश का कालिदास उसे माना गया है तो डॉक्टर भयानी के द्वारा ही, और अपभ्रंश के भभूति जो माना गया पुष्पदंत को माना गया तो डॉक्टर भयानी के द्वारा ही, ठीक है, बिल्कुल आप इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतानुशासन के लेखक कौन है? तो प्राकृतानुशासन के लेखक कौन है? पुरुषोत्तम देव हैं, या फिर विद्याधर हैं, या फिर लक्ष्मीधर है, या फिर दामोदर कवि हैं। तो प्राकृतानुशासन के जो लेखक माने जाते हैं वह माने जाते हैं ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाता है पुरुषोत्तम देव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महापुराण के रचयिता कौन है? तो महापुराण के जो रचयिता है वह कौन है? हेमचंद्र हैं, या फिर पुष्पदंत हैं, या फिर धनपाल हैं, या फिर स्वयं पर्वत सूरी हैं। तो महापुराण के जो रचयिता माने जाते हैं वो माने जाते हैं ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाता है पुष्पदंत, पुष्पदंत की यह रचना है, ठीक है। और इसके बारे में मैं बताई भी थी कि इसमें किसका वर्णन किया गया है महापुराण में, बिल्कुल आप लोग ध्यान में रखेंगे उस बात को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नय कुमार चरियो के रचयिता कौन है? नय कुमार चरियो के रचयिता कौन है? रोडा कवि हैं, जयेंदु हैं, पुष्पदंत हैं, या फिर स्मृतिगण है। तो इसके जो रचयिता माने जाते हैं वो माने जाते हैं जो ये पुष्पदंत ही माने जाते हैं, पुष्पदंत की यह रचना है। महापुराण, महापुराण भी पुष्पदंत की रचना है और ये नय कुमार चरियो जो है ये भी पुष्पदंत की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उक्ति व्यक्ति प्रकरण में दामोदर पंडित को, दामोदर पंडित ने कौशल की भाषा को कहा है। तो इन्होंने कहा है, क्या कहा है? उक्ति व्यक्ति प्रकरण में दामोदर पंडित ने कौशल की भाषा को क्या कहा है? अपभ्रष्ट कहा है, या फिर संस्कृत कहा है, या फिर पाली कहा है, या फिर परिनिश्चित कहा। तो इन्होंने जो कहा ना, तो इन्होंने कहा है कि कि यह जो भाषा है वह क्या है? अपभ्रष्ट भाषा है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाता है। और लास्ट क्वेश्चन है आज का कि पुरानी हिंदी का उदय किससे माना जाता है? पुरानी हिंदी का उदय किससे माना जाता है? अवहट्ट से या फिर संस्कृत से या फिर पाली से या फिर प्राकृत से? तो पुरानी हिंदी का जो उदय माना जाता है वह माना जाता है अवहट्ट से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। तो मैं आप सभी से यही कहूँगी कि आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इस वीडियो को शेयर करें और लाइक भी करें हमारे वीडियो को अगर अच्छा लगे तो। और फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगी कि बहुत अच्छे से तैयारी करें, टाइम बहुत कम है, एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है। तो मैं तो यही कहूँगी कि बिल्कुल अभी से ही लग जाइए, चाहे एग्ज़ाम एक महीने के बाद ही क्यों ना हो, चाहे पोस्टपोन्ड हो जाए तो, नहीं हुआ तो फिर तो एग्ज़ाम हो ही जाएगा समय पे, अगर पोस्टपोन्ड हो गया तो फिर शायद एक महीने के बाद भी हो सकती है एग्ज़ाम। तो मैं यही कहूँगी कि अभी से आप लोग लगे रहिए, तैयारी जो है ना कभी भी पूरी नहीं हो पाती है, तो ज़रूरी है कि हम लोग टाइम अगर हम लोग के पास है तो हम लोग ज़रूर अच्छे से पढ़ें और उस टाइम का उपयोग भी करें, ठीक ना। अब ऐसा नहीं कि अब एग्ज़ाम का डेट अगर अभी नहीं होगा एग्ज़ाम तो चलो छोड़ो अब क्या पढ़ना है, नहीं ऐसा नहीं करना है, आपको थोड़ा थोड़ा ही पढ़ना है लेकिन पढ़ते रहना है, ठीक है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे एक सवाल पूछूंगी जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिख के देना है, ताकि मुझे भी तो पता चले कि आप सभी वीडियो देख रहे हो, उसका लाभ मिल रहा है आप सभी को कि नहीं। तो आपको ये बताना है कि स्वयंभू की कौन सी रचना है जिसे कि अधूरा बताया गया है और उनके पुत्र के द्वारा वह पूरा किया गया है। स्वयंभू की कौन सी रचना है या फिर कौन सा ऐसा ग्रंथ है जो कि अधूरा बताया जाता है और बताया जाता है या कि वह अधूरा था और बाद में उसके पुत्र ने पूरा किया उसे, तो कौन सा ऐसा ग्रंथ है जो अधूरा माना जाता है उनका, ठीक है। ज़रूर आप हमें बताएंगे कमेंट में लिख के इसका आंसर। आपके आंसर का हमें इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।